Hello everyone, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप सब लोग अच्छे होंगे। देखिए, आज हम लोग बात करने वाले हैं PhD प्रोग्राम एडमिशन 2024 के बारे में। तो यह जो नोटिफिकेशन आया है वह एक Central यूनिवर्सिटी से आया है। आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर, यह दिल्ली विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली से नोटिफिकेशन निकल कर के आया है पीएचडी प्रोग्राम के लिए। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, बिना स्किप किए देखिएगा, ताकि आप कोई भी इंफॉर्मेशन मिस ना कर सकें। और यदि आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो देखिए, admission to PhD program for under the Visvesvaraya PhD scheme, आपको इस स्कीम के अंतर्गत जो है यहाँ पर पीएचडी करना है। तो वहाँ से ब्राउज़र दिया हुआ था, हम लोग ब्राउज़र को यहाँ पे डाउनलोड कर लिए हैं। अब इसमें हम लोग देखेंगे। उसके अलावा आपको रजिस्ट्रेशन करना है, तो आप देखिए यहाँ पे रजिस्ट्रेशन का लिंक दिया हुआ है, P H D dot U O D dot A C dot in. आपको यहाँ से जाना है और आप चाहें तो यहाँ से रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इधर देखिए, new user registration, password, resend verification link वगैरह। ये यदि डेट की बात करें तो आप यहाँ पे 27 अगस्त 2024 से लेकर जो है 10 सितंबर 2024 तक आप यहाँ पे फॉर्म भर सकते हैं। तो अभी भी आपके पास लगभग एक सप्ताह है, आप इस फॉर्म को बहुत आराम से सबमिट कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि ये आखिर ये कौन सा प्रोग्राम है। इसमें देखिए, डिपार्टमेंट ऑफ कंप्यूटर साइंस की तरफ से है, admission under Visvesvaraya PhD program 2024-25। The department of computer science, university of Delhi invites application from highly motivated students for admission uh, to PhD programs for the academic year 2024-25 under the Visvesvaraya PhD scheme phase 2. Fellowship awarded to the department. A total of uh, 5 are sanctioned uh, for uh, annual year 2024-25. The candidates uh, admitted under the this scheme will be governed by the rules, regulations and guidelines issued by the Ministry of uh, uh, Electronics and uh, IT. अब यहाँ पर जाकर के जो है आपको फॉर्म सबमिट करना है, इन दोनों में से किसी एक वेबसाइट पे चले जाइए। इम्पॉर्टेंट डेट्स हमने ऊपर में बात कर ली है। यदि डेट ऑफ इंटरव्यू की बात करें तो थर्ड वीक ऑफ सितंबर में होगा, यानी कि सितंबर माह के तीसरे सप्ताह में जो है यहाँ पर इंटरव्यू होने वाला है। प्रोग्राम फ़ी जो है यूनिवर्सिटी के नॉर्म्स के हिसाब से है। प्रोग्राम फ़ी को आ, प्रोग्राम फ़ी को लेकर के ज़्यादा परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, चूँकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा फ़ी नहीं होता है। अबाउट द स्कीम की बात करें तो यदि आप इस स्कीम के अंदर में पीएचडी में एडमिशन लेते हैं तब आपको फेलोशिप मिलेगा अड़तीस हज़ार सात सौ पचास।
पर मंथ फर्स्ट और सेकेंड ईयर। उसके बाद forty three thousand seven hundred and fifty rupees third to fifth year तक ईच कैंडिडेट को मिलेगा। Research contingency grant an amount of one lakh twenty thousand year to each candidates during the duration of the PhD program. Reimbursement of rent for those uh, full-time PhD candidates who are not provided hostel institutes uh, accommodation. The ceiling uh, for reim- uh, reimbursement of rent would be 24% to 16% and 8% of the fellowship amount as per the Government of India Texic. हाँ, Government of India norms for class X Y Z. One time support for attending international conference, इसमें आपको जाना नहीं है। One time support visit to labs abroad for the you know selected candidates fulfilling, ये नहीं, आपको यहाँ से जाकर फॉर्म भर देना है। मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देख लीजिए यहाँ पर, M S C, M C A, M Tech, M E या एम एस या कोई इक्विवेलेंट पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री है रेलेवेंट डिसिप्लिन में, तो सी जी पी ए में आपको इक्विवेलेंट करना है 55% मार्क्स के अलावा, मार्क्स के साथ। एंड ये अनरिजर्व्ड के लिए है 50% जो है S C, S T, P W D, O B C और ई डब्ल्यू एस के लिए है। बीटेक किए हैं आपने, 4 ईयर इन अंडर ग्रेजुएट डिग्री लिया है, तब आपको 75% होना चाहिए, जो कि लास्ट वीडियो में भी हम लोग बात किए थे। एप्लीकेशन एंड सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो आपको यहाँ से जाकर फॉर्म भरना है, उसके बाद वो लोग जिसे प्रायोरिटी देंगे उसको फिर बुलाया जाएगा। The department may consider conducting a written test if there are not enough eligible candidates after exhausting UGC NET JRF qualified candidates. Such candidates will have to appear in a written test 70% weightage and followed by interview your, uh, interview और proposal 30 इसका वेटेज मिलेगा, आपको इसकी भी तैयारी करनी है। Candidates who have successfully completed MPhil program will be examined from uh, written test and they will uh, appear directly for interview, and the final selection of PhD candidates will be based uh, to the verification of their academic and credential uh, academic uh, credential and the provisions of the ordinance governing uh, the PhD program of the university. DU का यहाँ पर लोगो दिया गया है, तो आपका सब्जेक्ट यदि इसमें शामिल है देन आपको निश्चित तौर पे अप्लाई करना चाहिए। दूसरे आ, वही सेम चीज़ यहाँ पे दी हुई है रजिस्ट्रेशन वगैरह के लिए। और बस आ, तीसरे नंबर पे आ, यदि नेक्स्ट यूनिवर्सिटी की बात करें तो देखिए नेक्स्ट यूनिवर्सिटी में हमने लास्ट में डिस्कस किया था करमवीर जो है भाऊराव पाटिल यूनिवर्सिटी, यह जो है सतारा में है और यह एक स्टेट यूनिवर्सिटी है। Everybody knows PhD entrance test यहाँ भी होता है, लेकिन PhD program conducted by the university. Online application fee यहाँ पे दे दिया है एक नौ सितंबर से पंद्रह तक, और एंट्रेंस एग्जामिनेशन फ़ी पंद्रह सौ से एक हज़ार, यानी पंद्रह सौ जनरल का, एक हज़ार रिजर्व कैटेगरी का। Centre for entrance examination Satara में ही होगा। डेट ऑफ PhD entrance उनतीस को होगा। ये सब हमने अभी देखा था। एलिजिबिलिटी में पता है आपको 55% मार्क्स चाहिए, और एंट्रेंस यदि आप दे रहे हैं तो entrance test paper will have two parts होगा, रिसर्च मेथोडोलॉजी का और सब्जेक्ट स्पेसिफिक का। तो रिसर्च मेथोडोलॉजी से भी 25 सवाल पूछे जाएंगे और सब्जेक्ट स्पेसिफिक से भी 25 सवाल पूछे जाएंगे। यहाँ पर नोटिस किधर चला गया, हाँ, सब्जेक्ट स्पेसिफिक से भी जो है 25 सवाल पूछे जाएंगे, यानी टोटल सवाल 50 होगा और मार्क्स कितना होगा 100। डेढ़ घंटा आपको टाइम मिलेगा, लगभग 90 मिनट, यानी प्रत्येक क्वेश्चन पे एक minute. Standard of minimum passing की बात करें तो जनरल में है तो 50% और रिजर्व कैटेगरी में है तो 45% मार्क्स पे आप पास माने जाएंगे। और उसके बाद वाइवा होगा, वाइवा के बाद फाइनल मतलब मेरिट लिस्ट होगा। For selection a candidate weightage of 70% of the entrance test and 30% of the performance in interview और वाइवा वोसी। तो ये ज़रूरी हिस्सा है। एलिजिबिलिटी हम लोग जानते हैं कि मास्टर डिग्री में 55% मार्क्स और 5% जो रिलैक्सेशन दिया जाता है, और जो कैंडिडेट्स चार साल का ग्रेजुएशन किए हैं 75% मार्क्स लाए हैं वो भी डायरेक्ट पीएचडी में आ सकते हैं। और यदि वो भी जो है किसी रिजर्व कैटेगरी से हैं तो वो 70% भी नंबर यदि उन्होंने लाया है तब भी जो है वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे दिया हुआ है नंबरिंग कैसे किया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे सब्जेक्ट वाइज सीटें की संख्या जो है यहाँ पे दिखाई गई। यदि आपको यह जानना हो विस्तार में तो चूँकि लास्ट के वीडियो में हमने जो है इस पे डिस्कस करवाया था, ये पूरा कंप्लीट तौर पे उसी के समय का जो है ये रंगा हुआ हिस्सा है। तो इसी तरह से और भी यूनिवर्सिटी में आया है, जैसे हैदराबाद यूनिवर्सिटी में है, पांडिचेरी यूनिवर्सिटी में है PhD notification. तो आ, आप इसके अलावा भी कहीं और भी अप्लाई कर सकते हैं। तो खुद के आ, खुद को ऐसे अपडेट रखने के लिए या फिर इस तरह का वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए।